तो स्टूडेंट आज हमारा RD Sharma book class ninth से हमारा जो टॉपिक जो हम ले रहे हैं, चैप्टर जो है वो है RATIONALISATION, यानी कि हिंदी में इसे बोलते हैं परिमेयकरण। तो स्टूडेंट यहाँ पर हमारी एक्सरसाइज है 3.1 चैप्टर नंबर 3 रैशनल, RATIONALISATION यानी कि परिमेयकरण। तो स्टूडेंट फर्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, simplify each of the following question. तो हमें इसमें फर्स्ट क्वेश्चन के अंदर दो पार्ट दिए हुए हैं स्टूडेंट, हम इस वीडियो में सेकंड क्वेश्चन को भी सॉल्व करेंगे, इसके भी हमें तीन पार्ट दिए हुए हैं। तीन दोनों ही क्वेश्चन स्टूडेंट बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल है। तो स्टूडेंट देखते हैं इसके फर्स्ट पार्ट को। सबसे पहले हम क्वेश्चन नंबर वन को सॉल्व कर रहे हैं। उसका फर्स्ट पार्ट क्या कहता है हमसे, देखिए हमें दिया हुआ है फोर इंटू सिक्सटीन, इस टाइप से हमें दिया हुआ है three square root four into, square root sixteen, three square root sixteen. तो स्टूडेंट यहां आप ध्यान दीजिए, दोनों ही चीजों में आप ध्यान देना, अगर ये क्यूब रूट के ऊपर होता है, कोई भी नंबर हो सकता है, यानी एन की वैल्यू अगर हमें कुछ भी दी हुई है, ध्यान रखिए ये डिफरेंट होती है, यानी थ्री, ध्यान दीजिए ये इस रूट के बाहर हुआ तो इस वैल्यू, इसका मतलब अलग है और इसका मतलब स्टूडेंट्स अलग है, डिफरेंट है ये दोनों ही चीजें। कभी भी इन दोनों को एक मत मान लेना, क्योंकि मोस्टली क्या होता है क्वेश्चन में हम समझ नहीं पाते, ये इसके साइन जो है ये इसके हल्का सा ऊपर होगा और ये इस क्यूब स्क्वायर रूट के जो साइन है हमारा, जो चिन्ह जो होता है इसके बाहर होगा। ये दोनों ही चीजें अलग अलग होती हैं स्टूडेंट, ध्यान रखिएगा। तो स्टूडेंट अब हम करते हैं अपने क्वेश्चन को सॉल्व। तो क्वेश्चन के अंदर क्या है, सबसे पहले अगर हम देखें हमारा जो भी स्क्वायर रूट के ऊपर ये जो दिया हुआ होता है, जो भी हमें नंबर दिया हुआ होता है, ध्यान दीजिए अगर ये दोनों के अंदर ये वैल्यू सेम है और अगर मल्टीप्लाई हो रहा होता है तो स्टूडेंट हमारा आइडेंटिटी कौन सी यूज होती है, एन। यहां पर हमारा इसके बाद में कोई भी नंबर हो सकता है एन, और यहां पर ए क्या है, ये कोई भी हमारे नंबर्स हैं, और एन क्या है, इनकी ये पावर है। तो स्टूडेंट इस कंडीशन में जो हमारा नंबर जो बनता है वो क्या होता है, एन ए इंटू बी। ये आइडेंटिटी हम इसे यूज करके इसे सॉल्व करते हैं। तो स्टूडेंट्स अब हम अपने क्वेश्चन को आगे सॉल्व करते हैं। तो यहां से <coughs> सॉरी, तो क्या हो जाएगा स्टूडेंट, हम अगर इसे सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए दोनों में थ्री जो है ये, ये कॉमन है, तो हम इसे लिख सकते हैं फोर इंटू सिक्सटीन, बिल्कुल लिख सकते हैं। अब स्टूडेंट देखिए थ्री स्क्वायर रूट हमने लगा लिया है। अच्छा सिक्सटीन इंटू फोर स्टूडेंट क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा सिक्सटी फोर, ठीक है। ये हमें क्या बन गया, ये हमारा हो गया सिक्सटी फोर। अब सिक्सटी फोर को हम क्या लिख सकते हैं, पहले हम देख लेते हैं सिक्सटी फोर को हम क्या नोट कर सकते हैं।
64 को स्टूडेंट हम नोट कर सकते हैं 4 का क्यूब। देखो 4 into four into four is equal to क्या कर सकते हैं, 4 का क्यूब, यानी 4 4 जा सिक्सटीन, सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर। तो हम इसे क्या नोट कर सकते हैं, 4 का क्यूब। अब स्टूडेंट आपको इससे पहले भी मैंने आपको बताया है, जो भी हमारे स्क्वायर रूट के ऊपर ये जो नंबर होता है ये चेंज होके वन अपॉन में चला जाता है। तो स्टूडेंट इसे क्या हम नोट कर देंगे, 4 की पावर 3, ये तो हो गया 4 की पावर 3 या 4 की क्यूब इंटू क्या हो जाएगा, ये पावर वन अपॉन में डाउन हो जाएगी, यानी one upon three. Student three से 3 कैंसिल, तो हमारा आंसर क्या मिल गया हमें, 4। क्वेश्चन जो है पार्ट नंबर 1 कंप्लीट हो गया हमारा। सेकंड पार्ट को भी इसी तरीके से सॉल्व करते हैं स्टूडेंट। सेकंड पार्ट में हमें क्या दे रखा है, देखिए दोनों में के अंदर n की वैल्यू जो है सेम है, बस यहां पर देखिए यहां पर मल्टीप्लाई हो रहा था, अब क्या हो जाएगा यहां पर अब डिवाइड हो रहा है। तो स्टूडेंट सेकंड पार्ट क्या है हमारे क्वेश्चन का, सेकंड पार्ट में हमें दिया हुआ है 4, इसके साथ में हमें दिया हुआ है one two five zero upon four, ये फिर से हमारा इसी पे स्क्वायर रूट के ऊपर ही है, ध्यान दीजिएगा। और इसके बाद क्या है, ये हमें गिवन है 2। तो स्टूडेंट अब हम अपने इस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर लेते हैं। अच्छा देखिए दोनों में ऊपर भी स्क्वायर रूट है, नीचे भी स्क्वायर रूट है और n की वैल्यू भी सेम है, तो हम इसे वन टाइम नोट कर लेंगे, यानी किस टाइप से नोट कर लेंगे, 1250 अपॉन क्या हो जाएगा 2, और ये जो हमारी जो पावर है वो हमने इस टाइप से नोट कर दिया है। तो स्टूडेंट देखिए 2 से इसे कैंसिल करते हैं तो हमें क्या मिल जाता है, 4 स्क्वायर रूट कितना हो जाएगा 600, कितने बार जाएगा ये स्टूडेंट 625। ठीक है, अब 625 को हम क्या नोट कर सकते हैं, 4। 625 को स्टूडेंट्स हम नोट कर सकते हैं, चलो हम इसी तरीके से करते हैं। 5 का क्या हो जाएगा स्टूडेंट, 5 की हम इसे चेंज कर देंगे तो 5 की पावर 4 बना देंगे। देखो किस टाइप से, 5 into five into five into five is equal to five की पावर 4, 5 5 जा 25, 25 5 जा 125, 125 5 जा is equal to 625। तो स्टूडेंट हम इसे क्या कर सकते हैं, 5 की पावर 4। अब फिर से क्या हो जाएगा, ये जो पावर जो है ये हमारी वन अपॉन में चेंज हो जाएगी, क्यूब रूट के ऊपर जो हमें गिवन है, तो 5 की पावर 4 इंटू क्या हो जाना है, ये वन अपॉन में ड्राइव हो जाएगी, चली जाएगी, तो वन अपॉन फोर। यहां से इसे कैंसिल कर देंगे और हमारा आंसर क्या मिल गया हमें, 5। तो देखिए part number one, part number two जो है दोनों हमारे कंप्लीट हो गए हैं। अब स्टूडेंट हम पार्ट नंबर सेकंड को भी कर लेते हैं, यानी कि क्वेश्चन नंबर सेकंड को भी सॉल्व कर लेते हैं। तो एक काम कीजिए, मैं जब तक इसे रब करता हूं आप इसे या तो नोट कर लीजिए या इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। हाईटेक हो आजकल यार, सभी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बाद में नोट कर लेना। अच्छा स्टूडेंट, तो अब मैं इसे रब कर देता हूं, ओके कर देते हैं हम इसे।
अब स्टूडेंट हम कर रहे हैं अपना क्वेश्चन नंबर सेकंड। देखिए बहुत इसीलिए मैं आपको समझ में आता जाए एक एक करके मैं आपको समझाता जा रहा हूं और मैं बिल्कुल भी जल्दी नहीं कर रहा हूं, जिससे कि आप अपना प्रॉपर समझ सकते हैं और कर सकते हैं। अब स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर सेकंड में है, क्वेश्चन नंबर हमें सेकंड के फर्स्ट पार्ट के अंदर हमें क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर सेकंड का जो फर्स्ट पार्ट है हमें दिया हुआ है four plus root seven, second bracket three plus root two. आपको स्टूडेंट पता होगा इसके अंदर हम क्या करते हैं, यहां पर हम अगर एक आइडेंटिटी के रूप में भी अगर हम यूज करें तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ एक काम करते हैं, हम इसे ब्रैकेट में जैसे मल्टीप्लाई करते हैं ना बिल्कुल उसी तरीके से करते हैं। आपको ब्रैकेट में मल्टीप्लाई का मैं आपको एक बार नियम बता देता हूं। तो स्टूडेंट इसमें होता क्या है, अगर हमें दिया हुआ होता है ए प्लस बी और सेकंड ब्रैकेट में क्या है, हमें दिया हुआ है सी प्लस डी, तो स्टूडेंट क्या हो जाना है, फर्स्ट ब्रैकेट में यानी फर्स्ट एलिमेंट ले लेंगे, इसके बाद फुल सेकंड ब्रैकेट लेंगे और फिर इसका भी सेकंड एलिमेंट लेंगे, यानी हर एक एलिमेंट का जो है फर्स्ट और सेकंड दोनों ब्रैकेटों में मल्टीप्लाई होगा। तो इसलिए क्या हो जाएगा, A C plus A D और प्लस स्टूडेंट यहां से क्या होना जाना है, बी सी और प्लस बी डी। समझ रहे हैं आप? तो इस टाइप से ये हमारे ब्रैकेट में मल्टीप्लाई होती है। अब हम इसी टाइप से अपने क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं। तो देखिए हमारे पास में first element of the first bracket क्या है, फोर। अब इस फोर की मल्टीप्लाई सेकंड के पूरे ब्रैकेट में होगी, इसके हर एक एलिमेंट में। तो हम पे क्या है, थ्री प्लस अंडर रूट टू है। फिर हमारे पास क्या है, अंडर रूट सेवन है। ध्यान दीजिए स्टूडेंट, यहां जो भी साइन होगा वही यहां पर आएगा, अगर माइनस होगा तो माइनस आएगा, प्लस आएगा तो प्लस आएगा। अच्छा, अब देखिए हमें क्या करना है, फोर की मल्टीप्लाई थ्री में हुई तो कितना हो गया, ट्वेल्व, बिल्कुल ठीक है। फोर की multiply under root seven under root two में होगी। स्टूडेंट ध्यान दीजिए, फोर की मल्टीप्लाई अंडर रूट टू में होगी तो ध्यान रखना अंदर अंडर रूट में आप मल्टीप्लाई नहीं कर सकते, क्योंकि आपका ये एलिमेंट जो है ये बाहर ही रहेगा, क्योंकि अंडर रूट टू में तो अंडर रूट अगर के कोई वैल्यू होती तो ही मल्टीप्लाई हो सकती थी, जैसा कि यहाँ पे होगा, मैं भी आपको करके दिखाऊंगा। तो फिर क्या करेंगे, जो आपका यहाँ पर साइन होगा वो लगाएंगे, तो कितना हो जाएगा, four into under root two, समझ रहे हैं आप। फिर जो आपके पास साइन है यहाँ पर क्या है, प्लस है तो प्लस लग जाएगा। अंडर रूट सेवन की थ्री में मल्टीप्लाई होगी तो three under root seven stand. वैसे आप इसे थ्री अंडर रूट सेवन भी लिख सकते हो या सेवन अंडर रूट क्या कर सकते हैं, सॉरी इंटू थ्री भी लिख सकते हैं, बट ध्यान दीजिए ये स्टैंडर्ड वैल्यू क्या होती है, जो ब्रैकेट के बाहर का होता है उस नंबर को फर्स्ट लिखते हैं, फिर अंडर रूट में लिखते हैं। तो क्या हो जाएगा थ्री अंडर रूट सेवन। अब आप यहां से ध्यान दीजिए, अगर दोनों वैल्यू अंडर रूट में होंगी, यहां पर क्या था कि एक वैल्यू अंडर रूट में थी जिससे एलिमेंट से मल्टीप्लाई कर रहे थे, और एक जो हमारा नंबर था वो अंडर रूट में नहीं था। अगर दोनों ही अंडर रूट में होती हैं तो जैसे कि ये है तो seven into two equal to क्या हो जाएगा फोर्टीन, और अंडर रूट लगा देंगे, तो यानी कि क्या हो गया स्क्वायर रूट फोर्टीन।
अब देखिए स्टूडेंट कोई कैलकुलेशन बन रही है क्या? देखिए 12 है, कोई सिंपल नंबर हमें नहीं दे रखा तो जिसे हम किसी में ऐड या सब्सट्रैक्ट करेंगे। अंडर रूट टू में देखिए और किसी नंबर में अंडर रूट टू नहीं है, तो इसलिए स्टूडेंट क्या कर सकते हैं, हम इसकी भी कैलकुलेशन नहीं कर सकते। अंडर रूट सेवन है और अंडर रूट फोर्टीन है, तो स्टूडेंट इससे आगे हम या तो एक काम कर सकते हैं, इसमें अंडर रूट की जो वैल्यू होंगी उन्हें पुट करेंगे, वरना स्टूडेंट हमारा जो है आंसर वो हमें मिल गया है और हमारी आंसर शीट में भी जो है हमें यही आंसर गिवन है। तो यानी कि हमारा फर्स्ट पार्ट हो गया कंप्लीट, बिल्कुल ठीक है जी। अब स्टूडेंट सेकंड पार्ट को भी कर लेते हैं। सेकंड पार्ट में क्या गिवन है हमें, देखिए सेम इसी तरीके से होगा, three plus square root three और फिर है five minus square root two. अब स्टूडेंट देखिए यहां पर प्लस में है, यहां पर माइनस में है, बस इसी के अंदर माइनस में जो मल्टीप्लाई होगी उसकी वजह से क्या चेंज आएंगे वो हम देखेंगे। तो स्टूडेंट अब आपके समझ में आ चुका होगा, ये आइडेंटिटी जो है इन्हें यूज करके दिखाने की कोई जरूरत नहीं, मैं डायरेक्ट अप्लाई करता हूं। तो स्टूडेंट क्या हो जाएगा, फर्स्ट एलिमेंट में क्या है, ब्रैकेट में थ्री है, इसका पूरे ब्रैकेट में मल्टीप्लाई होगा तो five minus square root two हो जाएगा, फिर प्लस के स्क्वायर रूट थ्री हो जाएंगे और फिर से क्या हो जाएगा, five minus square root two. अब स्टूडेंट देखिए फाइव की थ्री में मल्टीप्लाई हो जाएगी फिफ्टीन, माइनस माइनस है तो माइनस हो जाएगा, थ्री स्क्वायर रूट टू हो जाएगा। अब देखिए प्लस में है तो यहां से क्या मिल जाएगा हमें, स्क्वायर रूट थ्री की मल्टीप्लाई हो रही है फाइव में, तो फाइव स्क्वायर रूट थ्री हो जाएगा। और देखिए प्लस माइनस क्या हो जाएगा स्टूडेंट, माइनस हो जाएगा, square root three into two equal to square root six. तो स्टूडेंट हमारा क्वेश्चन जो है, सेकंड क्वेश्चन जो है वो भी हमारा कंप्लीट है। अब स्टूडेंट हम कर रहे हैं अपना थर्ड क्वेश्चन, यानी third part of the second question, और इसके बाद में जो है हमारी एक्सरसाइज का फर्स्ट क्वेश्चन और सेकंड क्वेश्चन जो है कंप्लीट हो जाएंगे। अब स्टूडेंट इसे थर्ड पार्ट को भी सॉल्व कर लेते हैं। थर्ड पार्ट क्या है हमारा, square root five minus two और फिर है square root three minus square root five. तो स्टूडेंट अब क्या करना है, अब आप समझ चुके होंगे क्या होना है। First element square root five, bracket full use करेंगे, square root three minus square root five, फिर माइनस टू। अब देखिए यहां पर माइनस है, अब देखना कि ब्रैकेट के अंदर क्या क्या चेंज होते हैं। अब देखिए फिर क्या होगा, फुल सेकंड ब्रैकेट नोट कर लेते हैं। अब देखिए स्टूडेंट स्क्वायर रूट तो आना ही आना है, five into three equal to fifteen, बिल्कुल ठीक है, माइनस, अच्छा देखिए square root five square root five, तो क्या कर सकते हैं हम इसे फाइव नोट कर सकते हैं। अभी मैं दिखा देता हूं कैसे कर सकते हैं। या तो एक चीज है, जो भी अगर हमारे स्क्वायर रूट के अंदर अगर वैल्यू सेम मिलती है हमें, तो क्या कर सकते हैं, हम कह सकते हैं स्क्वायर रूट से स्क्वायर रूट कैंसिल कर दो और उस नंबर को एक बार नोट कर दो। या दूसरे तरीका आप जैसा आपकी समझ में आए, square root five into square root five है, तो देखिए स्क्वायर रूट तो लगना ही लगना है, five into five equal to twenty five. अब आप जानते हो ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट क्या होता है, यानी अंडर रूट क्या होगा, फाइव होगा। तो इसलिए हम क्या कर सकते हैं, फाइव नोट कर सकते हैं, बिल्कुल ठीक है। अब देखिए माइनस है, Two under root three, two square root three. अब देखिए माइनस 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 की वजह से क्या होता है, आप जानते हैं ब्रैकेट के बाहर अगर माइनस की मल्टीप्लाई होती है तो साइन चेंज हो जाते हैं, तो माइनस की माइनस में मल्टीप्लाई होगी तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो टू अंडर रूट फाइव कितना हो गया, टू अंडर रूट फाइव। अब जरा देखें हम कोई कैलकुलेशन बन रही है क्या किसी और चीज की, कोई कैलकुलेशन नहीं बनी है स्टूडेंट। तो हमारा इसके बाद में जो फाइनल आंसर है वो क्या बन जाना है, हमारा फाइनल आंसर हो गया हमारा यही। इससे आगे आप चाहो तो इसके अंदर आपको वैल्यू पुट करनी पड़ेगी, अंडर रूट थ्री की वैल्यू पुट करो, अंडर रूट टू की वैल्यू पुट कर दीजिए, ठीक है ना। अगर आप यहां तक छोड़ते हैं रेशनल नंबर को, हमें क्या करना है, रेशनल नंबर जो हमें, हाँ, इनकी हमें मल्टीप्लाई दी हुई है, इन्हें सिंपल वे में किस तरीके से सॉल्व कर लेंगे। तो student question number one, question number two complete है। नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चन नंबर थ्री से आगे के क्वेश्चन और क्वेश्चन नंबर थ्री को सॉल्व करेंगे। तो स्टूडेंट वीडियो कंप्लीट।